Hello pyarre Bachoooo, how are you? I hope you are fine. So बच्चों, आज इस वीडियो में हम स्टैंडर्ड फोर्थ का subject math chapter 8 carts and wheels discuss करेंगे। So let's start and please open your books page number 81।
तो बच्चों chapter 8 carts and wheels. Carts क्या होती हैं? जो गाड़ियाँ होती हैं ना, बैलगाड़ी। व्हील्स क्या होते हैं? पहिए। जे व्हील्स कौन सी शेप में होते हैं? सर्कल शेप में। तो ये देखो, इसको ध्यान से, इस पिक में क्या है, कुछ सर्कुलर शेप में व्हील्स दिखा रखी हैं। ये हमारा क्या है? ट्रैक्टर। और ये क्या है? बस, ये बाईसाइकिल, ये ट्रैफिक लाइट। इसमें ये बता रखा है जो कार्ट्स होती हैं, जैसे कि ये दिखा रखी है बैलगाड़ी, जब वो स्ट्रीट वेंडर्स वाले होते हैं, जहाँ हम पोट बनाते हैं, ये भी, अ, सर्कुलर शेप में होता है। व्हील्स में चपाती बनाते हैं, कॉइन्स बनाते हैं, ये सारे क्या होते हैं? सर्कल शेप में। जैसे सन, फुल मून होता है, बैंगल्स होती हैं, ये सारे सर्कुलर शेप में होते हैं। तो सर्कल क्या होता है? इस तरह गोल गोल होता है। तो इसमें देखो फर्स्ट पिक में क्या है, ट्रैक्टर है। इसका जो, अ, फर्स्ट वाला व्हील है ये स्मॉल है और ये क्या है, बिग व्हील है। कुछ, अ, व्हीकल्स होते हैं जो क्या होते हैं, उनके पहिए, अ, सेम होते हैं, जैसे कि बाईसाइकिल के जो आप डेली, अ, अपने घरों में भी यूज़ करते हो, इनके आगे वाला और पीछे वाला पहिया सेम होता है। पर ये ट्रैक्टर या ट्राली में ये पहिए क्या होते हैं, ये स्मॉल है और ये बिग है। और बस के भी ऐसे ही होते हैं। बस के क्या है, ये देखो सेम दिखा रखे हैं। आगे देखो ये कार्ट है जिसमें एक आगे क्या लगा हुआ है, आ, बुलक कार्ट लगा लो या हॉर्स लगा लेते हैं ना, वो, अ, जिसको बोलते हैं रेड़ा, उम, ऐसे, तो इनको Carts बोलते हैं। ये देखो ये भी एक बैलगाड़ी दिखा रखी है, इसका जो व्हील है काफ़ी बड़ा व्हील है। और ये देखो एक लड़की चपाती बना रही है, इसमें कुछ वो छोटी-छोटी स्मॉल चपातीस बना रही है, कुछ बड़ी शेप में बना रही है। ये देखो ढोलक बजा रहे हैं, ढोलक का भी ये देखो जो, अ, होता है जिससे ताल बजाते हैं ना, ये क्या होता है, सर्कुलर शेप में होता है। तो हमें कुछ शेप्स दे रखी हैं, ज़्यादातर इन्होंने कहा है जो व्हील्स होते हैं वो क्या होते हैं, सर्कल शेप में। ये देखो ये पॉट बना रही है, सुराहियाँ बना रही है, तो ये भी क्या है, ये व्हील क्या है, सर्कुलर शेप में है। तो ये कह रहे हैं देखो, hey see how big this wheel is, hey ये देखो ये कितना बड़ा व्हील है, इस कार्ट का ये सबसे बड़ा व्हील है। I have seen a wheel like this, मैंने भी इस तरह का व्हील देखा है। You must have seen many such round thing around you, तुमने अपने चारों ओर कई गोल गोल चीज़ें देखी हैं। List some more in your notebook. तो बच्चों आपने अगर अपने आसपास कुछ राउंड्स में चीज़ें देखी हैं जो सर्कुलर शेप में होती हैं, तो ये आप अपनी नोटबुक में लिखोगे। तो क्या लिख सकते हो आप, लिख सकते हो आपने अपनी मम्मा की बैंगल्स देखी हैं। और क्या होते हैं जो कॉइन्स होते हैं ना, जो, हम्म, कॉइन्स वो आप, अ, क्या होते हैं, सर्कुलर शेप में। चपाती, अ, सर्कुलर शेप में होती है जो मम्मा रोटी बनाती है गोल गोल। और क्या होते हैं, बॉटल्स का जो कैप होता है ना, ऊपर का ढक्कन, बॉटल्स कैप, वो भी क्या होता है, गोल शेप में। पेन्स की जो ऊपर की कैप होती है, जो उसका, ये देखो, ये देखो ध्यान से, ये भी क्या है, छोटा सा सर्कुलर शेप में है। तो आप ऐसे कुछ, अ, राउंड में लिख सकते हो, जैसे कि ये देखो, एक ये किसी, अ, बॉटल का, ये किसी डिब्बे का क्या है, ढक्कन है जो कि राउंड शेप में है। ये देखो, ये बॉटल की कैप है, ये भी क्या है, राउंड शेप में है। और ये क्या है, बैंगल है, बैंगल भी क्या होती है, राउंड शेप में। और ये देखो, आप प्लेट लिख सकते हो जो कि आप किचन में यूज़ करते हो, ठीक है। तो आप कुछ ऐसी चीज़ें लिख सकते हो। और ये क्या है हमारे पास, कम, अ, इसको बोलते हैं प्रोटेक्टर, डी बोलते हैं। तो ये भी क्या है एक, इससे हम क्या बना सकते हैं, देखो पहले ये देखो, ये स्ट्रेट लाइन है और ये क्या बन जाता है, सेमी सर्कल। फिर इसी से यहाँ पे ऐसे या इसको ऐसे उल्टा कर भी, ऑपोजिट करके भी हम पूरा क्या बना सकते हैं, सर्कल बना सकते हैं। तो आप अपनी बुक में ये नोट कर लेना, bangles, coin, chapati, bottles cap, pens cap, plate है Round bangle. तो Round bangles क्या होती हैं, चूड़ियाँ। ये क्या होती है, राउंड शेप में, वही सर्कुलर शेप में जैसे व्हील होता है। तो have you ever gone to a bangle shop, क्या आप कभी बैंगल शॉप में गए हो? ये देखो, ये बैंगल शॉप दिखा रखी है। ये जो लेडीज़ है बैंगल देख बेच रही है। तो ये देखो, ये स्मॉल बैंगल है, ये उससे बिग है और ये सबसे बड़ी बैंगल है। तो I can't wear these bangles, मैं ये बैंगल्स नहीं पहन सकती, these are to small, क्योंकि ये बहुत छोटी हैं। ये बता रही है ये बहुत छोटी है। Guess which of these bangle is of your size, तो आप गेस करो इन तीनों में से आपकी साइज की कौन सी है। तो बच्चों आप तो छोटे हो ना, तो आपके ये भी आ सकती है, ये स्मॉल बैंगल है तो आपके ये भी आ सकती है और ये भी, ये तो काफ़ी बड़ी है ना, तो आप अपने साइज़ के मुताबिक लिख सकते हो कि आपके कौन से साइज़ की बैंगल आ सकती है। आगे देखो, टेक ए वायर, आप एक तार ले सकते हो, make a bangle for yourself. जैसे कि आपने एक तार ले ली, तार को कैसे किया आपने, जैसे कोई भी तार है या धागा, उसको आपने ऐसे गोल गोल लगाना है, ऐसे उसमें बैंगल बनानी है। Can you madam और मदर वियर दिस बैंगल, तो आपने उस वायर से क्या बनाई, एक बैंगल बनाई। क्या आपकी मैडम और वो मम्मी आपकी पहन सकती है? नहीं। क्यों नहीं पहन सकती? क्योंकि आपकी मम्मी और मैडम का साइज़ क्या है, अलग है। जो आपके साइज़ की होगी, जो आपने अपने लिए बनाई है, वो आपकी ना की ना ही आपके मैडम की आ सकती और ना ही आपकी मम्मी की आ सकती। आगे देखो, a bangle can be use to trace a circle. क्या आप एक बैंगल से सर्कल बना सकते हो? बिल्कुल बना सकते हैं। बैंगल क्या होती है, सर्कुलर शेप में होती है। What are the other things around you that can you to trace a circle. तो और भी कई कुछ चीजें हैं जिससे आप क्या बना सकते हो, सर्कल बना सकते हो। तो पहले हमने किससे बनानी है बच्चों, बैंगल से। तो ये देखो, ये मैं आपको नोटबुक पे ही करके दिखाती हूँ। ये देखो, ये बैंगल बिल्कुल आपने हिलानी नहीं है। ये देखो, इसको हम ये देखो, ये मैंने बिल्कुल हिलाई नहीं, ये बन गई बैंगल से सर्कुलर। और क्या बना सकते हो, जैसे कि मैंने आपको ये ढक्कन दिखाया था, इसको ढक्कन से भी आप क्या बना सकते हो, सर्कुलर शेप बना सकते हो। ये देखो, ये बन गया सर्कुलर। और ये क्या है हमारा बॉटल का कैप है, जो वाटर बॉटल होती है ना उसका कैप है। इससे भी हमने क्या बना दिया, सर्कल बना दिया ट्रेस करके, इसको ट्रेसिंग कहते हैं। और ये देखो, ये प्लेट है, प्लेट से भी हम बना सकते हैं। ये देखो, ये क्या बनेगा, बिग सर्कल बन गया ना प्लेट से। और देखो और क्या चीजें होती हैं, ये डी है, डी से देखो अगर मैं यहीं पे बनाती हूँ, ये देखो पहले मैंने यहाँ पे ये स्ट्रेट लाइन खींच ली और इसको यहाँ से ऐसे ट्रेस करके बनाया, ठीक है। फिर मैंने इसी को बिना हिलाए इसी को ऐसे कर दिया। अब मैं क्या करूँगी, नीचे से भी ये सर्कल बना दिया, तो ये भी क्या बन गया, एक सर्कुलर शेप में, ठीक है ना बच्चों। तो हम ऐसे कई चीज़ों से क्या बना सकते हैं, व्हील्स बना सकते हैं, मीन्स राउंड शेप बना सकते हैं। क्या बना सकते हैं, राउंड शेप, यानी कि सर्कुलर शेप बना सकते हैं। आगे देखो,
जो आप कंपास से भी बना सकते हो, कंपास को हिंदी में प्रकार बोलते हैं।
हाँ ये भी देखो, इसको क्या है, या तो आप इसमें स्केल्स का भी यूज़ कर सकते हो, जैसे कि हम पॉइंट लेते हैं ना, पहले तो देखो स्केल क्या होता है, जीरो से फिफ्टीन नंबर तक ज़्यादातर यूज़ होता है, पर कुछ स्केल ट्वेल्व नंबर तक भी होते हैं, कुछ थर्टी तक भी होता है, कई स्केल जो बड़े होते हैं ट्वेंटी फोर तक भी होते हैं। ये मेरा फिफ्टीन नंबर है। ये देखो जीरो यहाँ से स्टार्ट हो रहा है ना, जीरो से लेंगे, जीरो वन टू थ्री। तो जैसे कि मैंने पहले फोर सेंटीमीटर का लिया, ये मैं मेज़र करके ले सकती हूँ, आप ऐसे भी बना सकते हो। तो अब ये देखो जहाँ पे मैंने ये क्या रखी, हमारी कंपास रखी, इसको आपने हिलाना नहीं है बिल्कुल भी। आप कॉपी को, अपनी जो नोटबुक है उसको घुमा सकते हो, पर इसको क्या नहीं है, प्रकार को नहीं घुमाना है कंपास को। ये देखो ये बन गया सर्कल। और जहाँ से ये देखो ये हमने प्रकार लिया है, कंपास लिया है, ये इसका सेंटर पॉइंट, इसको क्या कहते हैं, सेंटर मध्य पॉइंट, जो बीच का पॉइंट होता है। तो यहाँ पे हम इसको ओ भी ले सकते हैं, ये होता है हमारा सेंटर पॉइंट। तो ये देखो हमने कंपास से भी और प्रोटेक्टर से भी क्या खींचा, सर्कुलर शेप। और किन किन चीज़ों से खींच सकते हो, आप लिखोगे बॉटल कैप से, और किससे खींचा हमने, कंपास से खींचा, प्रोटेक्टर से खींचा, और किससे खींचा था, बैंगल, बैंगल से तो खींच ही लिया, और हमने प्लेट से खींचा था। कोई भी डिब्बे का ढक्कन है, जैसे लीड है, लीड ढक्कन, उससे जो राउंड शेप में है उससे भी खींच सकते हैं। आगे देखो Trace a circle with the help of some of these thing in your notebook और ऑन द ग्राउंड. आप ग्राउंड पे भी खींच सकते हो और बुक में, तो यही चीज़ें लिख सकते हो आप कई चीज़ों से, जैसे कि मैंने आपको सर्कल खींच के देखे हैं, ये आपने अपनी नोटबुक पे करना है। तो बच्चों अब हमने बताना है which things makes a smaller circle. Smallest circle किससे बना था हमारा? बॉटल कैप से, जो हमने बॉटल कैप से बनाया था, ये हमारा सबसे स्मॉलेस्ट मीन सबसे छोटा बना था। और सबसे बिगेस्ट कौन सा बना था? जो हमने प्लेट से बनाया था, तो हम लिख लेंगे प्लेट्स वाला सर्कल, ठीक है ना। Games with circle. अब कुछ गेम्स हैं जो सर्कल्स में होती हैं, तो ये देखो इस पिक को ध्यान से देखो, गेम नंबर वन। तो इसमें क्या है, दो बच्चे तो इस सर्कल में देखो बच्चे बैठे हैं ना, सर्कुलर शेप में बैठे हैं, गोल उसमें राउंड शेप में, दो बच्चे बाहर हैं और एक लड़के के हाथ में क्या है, यहाँ पे रुमाल है। तो ये कुछ गेम खेल रहे हैं। तो बच्चों आपको पता है ये कौन सी गेम है? Children are playing some games. तो आजकल मेरे को लगता है बच्चे कुछ ये गेम्स नहीं खेलते, क्योंकि आजकल बच्चे अंदर इंडोर गेम्स खेलते हैं। तो बच्चों ये होती है एक जिसमें ये होता है, ये लड़का है जैसे ये कि भाग रहा है, ये जो बच्चे हैं आंखें बंद करके बैठे होते हैं और ये जो लड़का है एक रुमाल इनके किसी भी किसी बच्चे के पीछे रख देगा, फिर वो बच्चा उठेगा और उसको क्या करेगा, पकड़ेगा। और फिर जैसे कि अगर उसने किसी बच्चे के पीछे रुमाल रख दिया, फिर उसकी क्या हो जाएगी, टर्न नहीं हो जाएगी, जिसके पीछे रुमाल रखा है फिर उसकी टर्न हो जाएगी। तो ये कौन सी है, इसको कोटला छपाकी कहते हैं। ये कुछ गेम्स हैं। आगे देखो दूसरी गेम में क्या है, गेम टू में ये देखो टू क्या बने होती है, टीम्स बनी होती है, एक टीम ए एक टीम टू। देखो एक इधर जैसे कि हमने यहाँ पे लाइन खींच ली ना, एक ये टीम वन है, ये टीम टू है, एक टीम वन में आएगा, एक टीम टू में आएगा, दो बच्चे होंगे और बीच में सर्कुलर शेप बना के एक सर्कल बना रखा है और बीच में क्या रख रखा है, रुमाल रख रखा है। तो ये दोनों क्या करेंगे, घूमेंगे और जो रुमाल ले जाएगा अगर वो अपनी बाउंड्री लाइन से पार चला गया तो वो जीत गया, उसका वन पॉइंट हो जाएगा। अगर ये वाली टीम का उठाता है तो ये अपनी इस लाइन बाउंड्री लाइन से इधर आ जाएगा तो उसका नंबर पॉइंट होगा। पर अगर किसी एक ने उठा लिया और वो जो बाउंड्री लाइन से उधर ना जा सका और उसने क्या कर दिया, उसके बैक पे मार दिया, तो वो क्या हो जाएगा, आउट हो जाएगा। इसको रुमाल वाली गेम कहते हैं जो सर्कुलर शेप में खेलते हैं। तो देखो तो फर्स्ट में क्या है, do you play this this game, क्या आप ये गेम्स खेलते हो? तो आप क्या लिखोगे, yes yes I play, I play these games, कि हाँ मैं ये गेम्स खेलता हूँ। Which song do you sing when you play this. तो बच्चों फर्स्ट गेम में हम क्या करते हैं, कोटला छपाकी जुम्मे रात आई है, जो भी आगे पीछे देखे उसकी शामत आई है, ये सॉन्ग गाते हैं। बच्चों कई गेम्स में हम करते हैं rain rain go away come again and another day. तो रेन जाए और दूसरे दिन फिर से आए। तो बच्चे क्या सोचते हैं, बच्चे रेनिंग में ये गेम्स खेलते हैं। Play this game in your school, क्या आपके स्कूल में भी ये गेम खेलते हैं? जिसमें लिख, जो खेलते हैं तो यस लिख देना, जो नहीं खेलते तो वो नो लिख देना। Why do make a circle in each of these games? तो बच्चों ये बताओ कि आप इन दो गेम्स में सर्कल ही क्यों बनाते हैं? क्योंकि देखो अगर हम सर्कुलर शेप में लिखेंगे तो जो दो बच्चे हैं वो क्या होंगे, इसके आले दुआले राउंड घूमेंगे। तो ना ही इस गेम में ये होता है कि जो ये कोटला छपाकी वाली है और ये रुमाल वाली गेम है, इसमें ये जो सर्कल होता है इस पर पैर नहीं आना चाहिए। अगर दोनों बच्चों, दोनों टीमों के बच्चों में से किसी के भी पैर आ जाता है तो वो बच्चा क्या हो जाता है, आउट हो जाता है। तो इसलिए ये सर्कुलर शेप में, अगर हम कोई स्क्वायर शेप में बनाते हैं या रेक्टेंगुलर शेप में, उसके क्या होते हैं, कॉर्नर होते हैं, तो कॉर्नर टच हो सकते हैं, इसलिए हम इन गेम्स में क्या करते हैं, राउंड शेप। तो आप क्या लिखोगे, because a circle has no corners, क्योंकि सर्कुलर के क्या नहीं होते, कॉर्नर नहीं होते। A circle has no corner, कोई किनारे नहीं होते, कोई कोने नहीं होते, क्योंकि एवरी चाइल्ड, हर एक बच्चा क्या करता है, एवरी चाइल्ड क्या करता है, stand at the circle. Every child, यहाँ पे लिख देती हूँ मैं, every child stand at the circle gets equal, उन दोनों को इक्वल इंपॉर्टेंस मिलती है, इक्वल डिस्टेंस मिलता है, इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलती है, दोनों को बराबर मौके मिलते हैं। तो ये है। आगे देखो, what if a rectangle was made, अगर हम रेक्टेंगल बनाते हैं तो क्या होगा, जैसे कि हमने ये रेक्टेंगुलर शेप बनाई जिसमें ऑपोजिट साइड्स क्या होती हैं, इक्वल। इसमें एक साइड में ये टीम और एक साइड में ये, तो ये इनके कॉर्नर क्या होंगे, टच होंगे, जिससे वो टीम्स के क्या होंगे, मेंबर्स आउट हो सकते हैं। इसलिए हम रेक्टेंगुलर शेप नहीं बनाते। रेक्टेंगल कहाँ बनती है, rectangle is made in cricket, cricket में बनती है। देखना है आपने, जो क्रिकेट का जो ग्राउंड होता है वो राउंड शेप में नहीं होता, वो ज़्यादातर रेक्टेंगल शेप में होता है। पर इन गेम्स में हम सर्कुलर शेप ही बनाते हैं। Things of some other games you play by making a circle. और भी कुछ गेम्स बताओ जिसमें आप सर्कल बनाते हो। तो बच्चों दो गेम्स तो यही होगी, और दूसरी क्या होती है, म्यूजिकल चेयर लगा लो आप, उसमें भी कई जैसे बच्चे होते हैं ना म्यूजिकल चेयर जिसमें गाना चलता है, चेयर्स होती हैं, जैसे कि हम लगा लो टोटल चिल्ड्रन हमारे कितने हैं, टेन, टोटल चिल्ड्रन टेन है, ये हुए टोटल चिल्ड्रन टेन, और हम चेयर्स कितनी रखेंगे, नाइन, एक कम रखेंगे। जैसे कि म्यूजिक बजता है तो नाइन बच्चे चेयर पे बैठ जाएंगे, तो एक बच्चा क्या हो जाएगा, बच जाएगा, तो वो क्या हो जाएगा, आउट। फिर एक चेयर फिर से हटा देंगे, तो टोटल चेयर टेन थी, अब क्या रहेगी, नाइन, और बच्चे कितने रह गए, एट। फिर ऐसे ही म्यूजिक चलेगा, म्यूजिक बंद होगा तो एट बच्चे रह जाएंगे और नाइन वाला बच्चा एक रह जाएगा, तो ऐसे गेम चलती रहती है। उसमें क्या होता है, कहीं म्यूजिकल चेयर में वो सर्कल बन जाता है, जैसे ऐसे ऐसे करके गोल गोल ही घूमते हैं ना, तो ये कुछ गेम्स हैं।
है Making A circle. अब हमने सर्कल बनाना है। नैना, चिंपू और Arabia want to play a game. एक गेम खेलते हैं। They want to a big circle on the ground. और ग्राउंड में क्या करते हैं, ये देखो तीन बच्चे हैं जो कि सर्कल बनाने की कोशिश करते हैं। What they can not make it by a tracing, पर वो ट्रेस करके ना, जैसे कि हमने प्लेट से बैंगल से ट्रेस करके सर्कल बनाए थे, वो नहीं कर पाते। So Arabia tries to draw a circle with a stick, इसलिए वो एक स्टिक लेके आती है जिससे वो सर्कल बनाती है। स्टिक समझते हैं ना, छड़ी। तो उससे वो ऐसे देखो, ये इस पिक में दिखा रखा है, ये सर्कुलर शेप तो है ही नहीं, ये तो पता नहीं उन्होंने कौन सी शेप बना दी। इसमें देखो आगे तीनों मिलके एक शेप बनाते हैं, ये भी सर्कुलर शेप नहीं है। आगे देखो चिंपू और Naina, it does not look like a circle at all. कहता सभी तरफ से क्या है, ये सर्कल तो बिल्कुल लग ही नहीं रहा। और आइबा क्या कहती है, okay why don't both of your try, तुम दोनों ने ट्राई कर लिया ना, तो वो कहती है अब मैं ट्राई करती हूँ। चिंपू और Naina both make circle on the ground. Chimpu और जो एक लड़की नैना होती है वो सर्कल बनाने की कोशिश करते हैं। ये देखो बच्चों, ये भी कोई आपको एक तरफ से कोई राउंड या सर्कुलर शेप या व्हील शेप लग तो नहीं रहा ना। तो क्या करते हैं, is any of these a good drawing of a circle, discuss. क्या any of these a good drawing of circle, क्या किसी की सर्कल में कुछ अच्छी ड्राइंग है, डिस्कस करो। तो बच्चों आप ट्राई करके देखो, सारे बच्चे जितने भी हैं ट्राई करके देखो, खुद सर्कल बना के देखो पेंसिल से। कुछ बच्चे क्या करेंगे, इस तरह का सर्कल बना देंगे, कुछ ऐसे ओवल शेप में बना देंगे, किसी का ऐसे सर्कल बनेगा। तो जो भी आप हो और आपके फ्रेंड्स कुछ सर्कल बना के देखो। तो आगे क्या है, can you draw a circle on the floor with a chalk. तो बच्चों आप कैन जैसे गेम्स खेलते हो ना, तो उसमें क्या बनाते हो, छत पे खेलते हो या बाहर अपनी स्ट्रीट में खेलते हो, तो चौक के साथ क्या बनाते हो, ऐसे सर्कल बनाते हो। तो हम ऐसे पेंसिल से भी ड्रॉ करके देखो, also draw a circle in your notebook using a pencil. तो ये देखो ध्यान से, जैसे कि कई बच्चों से बन जाता है और कईयों से नहीं बनता। ये देखो ये क्या है, सर्कुलर शेप बन रही है। ऐसे आप पेंसिल से ड्रॉ करके देखना। बाकी मैंने आपको ट्रेस करके भी बताया है कुछ चीज़ों से, आप वो भी ट्रेस करके बना सकते हो। आगे देखो, look at the circles drawn by your friend who has drawn the best circle. तो आप अपने फ्रेंड्स के साथ मिलके क्या बनाओगे, सर्कल। तो मैंने आपको बताया ना, कुछ बच्चे बिल्कुल गोल शेप में बनाएंगे, कुछ ओवल शेप में, कुछ इस तरह। तो आप ऐसे सर्कल बनाना और देखना किसका बेस्ट सर्कल बनता है। Making a circle with a rope, एक रस्सी के साथ हमने क्या बनाना है, सर्कल। देखो अराइबा क्या कह रही है, जब उन दोनों से बना नहीं था ना, ना तो क्या कह रही है, कहती है अब मैं करती हूँ। Araiba decide to use nails, hammer से कील होती है ना जो वॉल्स पे लगाते हैं, and thread to make a circle, उसकी हेल्प से उसने ग्राउंड पे क्या बनाया, एक सर्कल बनाया। She took a thin rope, उसने एक पतली सी रोप ले ली, जैसे कि आप थ्रेड भी ले सकते हो, थोड़ा मोटा जो टूटे ना। And tied on both ends of the rope, उसने दोनों एंड्स को रोप के साथ बांध दिया। Then she made a circle, तब उसने क्या बनाया, एक circle with the help of our friend, और एक अपने फ्रेंड की क्या ले ली, हेल्प ले ली। लुक एट द पिक्चर, इस पिक्चर को देखो।
And see how they are making the circle. तो देखो इस पिक में क्या किया, नेल्स आपको पता है ना ये यहाँ से इस तरह की होती है और यहाँ पे ऐसे जैसे हम बॉल्स पे लगाते हैं, तो उसने एक कोने में क्या किया, नेल्स रख ली और यहाँ से नेल्स में यहाँ क्या बाँध दिया, रोप बाँध ली, धागा, और इसको ऐसे घुमाया। यहाँ भी ये देखो जैसे इसने ये एरो लगा रखा है, यहाँ से इन्होंने ये नेल हुआ और ये रोप, रोप यहाँ से भी रोप बाँध ली और यहाँ से भी। फिर इसको क्या किया रहा, नेल को जैसे मैंने आपको कंपास से कहा था ना बीच में सेंटर अब हमने हिलाना नहीं है, तो इसको ऐसे ऐसे करते नेल, नेल को हिलाया नहीं और जो थ्रेड है उसको घुमाते गए, उसको घुमाते गए, अपनी फ्रेंड की हेल्प से उसने ऐसे क्या खींच दिया, एक सर्कल खींच दिया।
तो ये क्या है, एक वायर है, ये देखो ये वायर का एक एंड है और ये दूसरा एंड है। जैसे कि हम इसको नेल्स में ऐसे करेंगे तो ये मैंने देखो इसको पहले ही राउंड शेप में ऐसे गोल गोल घुमाकर इसका क्या बना दिया, सर्कुलर शेप। तो आप ऐसे वायर्स को क्या कर सकते हो, सर्कुलर शेप में बना सकते हो।
How they are making a circle, क्या ये आपको सर्कल लग रहा है? तो बच्चों कुछ थोड़ा सा सर्कल लग रहा है, वैसे ओवल शेप में लग रहा है। Can you also make a circle with a rope and nails like Araiba? तो आप भी खींच सकते हो, अगर आप खींच सकते हो तो देखो क्या करोगे आप, एक में नेल्स को इस तरह बहुत पक्के तौर पे नेल्स को आप हैमर की हेल्प से कर दोगे, फिर उस पर थ्रेड बांध कर एक थ्रेड अपनी फ्रेंड्स को कर दिया और नेल्स पे आप खड़े होगे। तो आपने नेल्स को नहीं, नेल्स को पकड़े रखना है और थ्रेड को घुमाना है अपनी फ्रेंड्स को कह के, तो आपकी फ्रेंड ऐसे ऐसे घुमाएगी बिना हिलाए, उसने क्या बनाना है, एक सर्कल। तो ये आप एक्टिविटी करके देख सकते हो। Do the activity in small groups. आप स्मॉल ग्रुप्स कुछ बच्चे ले लिए आपने अपने फ्रेंड्स, उनके साथ ये करके देखना है। Each group should take a rope. हर एक ने कुछ ने धागा बड़ा ले लिया, रोप बड़ी ले ली, और कुछ ने जैसे 2 मीटर, 3 मीटर, 4 सेंटीमीटर, तो सर्कल्स बनाने हैं। और किसका स्मॉलेस्ट सर्कल बनेगा और किसका बिगेस्ट। तो देखो which group made the smaller circle, और जिसका सबसे बड़ा बनेगा तो आप यहाँ पे लिखोगे, और उसकी लॉन्ग वाज there रोप, जैसे मैंने आपको कहा 2 3 4 ले सकते हो, तो सबसे स्मॉलेस्ट कौन सा बनेगा, 2 वाला, जैसे जो बच्चे का नाम होएगा वो लिख दोगे और उसकी लिखोगे 2 मीटर, 2 सेंटीमीटर ऐसे लिखोगे। Does a longer rope make a big circle, और बड़ी रोप लोगे तो उसका सर्कल बड़ा बनेगा, जैसे कि 4 मीटर ले लिया। वाई इज इट सो, क्योंकि अगर रोप बड़ी लेंगे तो सर्कल भी क्या होगा, ज़्यादा घूमेगा, ऐसे जैसे कि हमने प्लेट का लिया था। आगे देखो, the length of the rope used is equal to the length of the radius of the circle. अब जैसे ये नेल है, नेल हमने ये सेंटर पॉइंट लिया था, जैसे कि मैंने आपको फर्स्ट में शुरू में ही आपको बताया था कि जैसे कि हमने कंपास से खींचा था ना, प्रकार यहाँ सेंटर में रखी, तो ये सेंटर पॉइंट होता है। और जो हमने प्रकार को ऐसे किया था, कंपास को हमने ऐसे बिना हिलाए पेंसिल को हमने कॉपी को घुमाया था, ऐसे सेंटर में क्या खींचा था, सर्कल खींचा था। जो ये होता है सेंटर पॉइंट से ये हमने जैसे मैंने ली थी फोर सेंटीमीटर, तो फोर जीरो से लेके यहाँ हमने ए पॉइंट ले लिया, तो ये ओ ए जो है ना फोर सेंटीमीटर, ये क्या होती है, एक त्रिज्या होती है। हिंदी में इसको त्रिज्या बोलते हैं और इंग्लिश में रेडियस बोलते हैं। और क्या बोल सकते हैं, अर्ध व्यास। व्यास क्या होता है, डायामीटर, इंग्लिश में डायामीटर बोलते हैं। डायामीटर क्या होता है, जैसे कि ये हमने फोर लिया तो ये जो पूरी लाइन है, ये सेंटर पॉइंट है ना, ये अगर फोर है तो ये भी फोर है, यानी कि ये पूरी ए बी कितनी होगी, एट सेंटीमीटर। ये क्या है हमारा डायामीटर। डायामीटर क्या होता है, रेडियस का डबल होता है, और रेडियस क्या होता है, उसका हाफ होता है। तो रेडियस और जो डायामीटर होते हैं ये हमेशा सेंटर में से गुजर के जाते हैं, पासिंग थ्रू द सेंटर. और ये जो जितने भी हम रेडियस खींचेंगे या डायामीटर खींचेंगे, इनकी जो लेंथ होती है वो क्या होती है, इक्वल होती है। तो ये आपको पता होना चाहिए। वैसे आपको ये हायर स्टैंडर्ड में आएगा रेडियस डायामीटर। डायामीटर को डी से डिनोट करते हैं और रेडियस को स्मॉल आर से डिनोट करते हैं। जो रेडियस होता है वो क्या होता है, हाफ डी होता है, और डायामीटर क्या होता है, रेडियस का डबल होता है, दुगना होता है। तो देखो what was the radius of the smaller circle, जो जैसे मैंने आपको कहा टू थ्री फोर, तो स्मॉलर सर्कल कितने का हुआ, टू सेंटीमीटर का। तो ये हमारा हुआ रेडियस। और क्या कर सकते हो, जैसे कि ये हमने ऐसे खींचा था ना, ये हुआ हमारा सेंटर, इसको बोलते हैं सेंटर। और ये जो हुई आर यानी कि रेडियस, अगर हम ये लेते हैं, ये भी लेते हैं, ये सारी क्या होंगी, रेडियस। अगर हमने टू सेंटीमीटर का लिया, जैसे कि मैंने आपको स्केल में बताया था, ये सारी क्या होंगी, इक्वल होंगी। और डायामीटर क्या होता है, जो सेंटर में से होकर गुजरता है, यानी कि पूरी लेंथ होती है, इसको हम डायामीटर बोलते हैं। तो बच्चों ये कुछ समझ आया आपको कुछ टॉपिक रेडियस और डायमीटर के बारे में। वैसे ये आपको हायर स्टैंडर्ड में आएगा, जिसमें आपको रेडियस का सर्कमफ्रेंस, परिधि, घेरा, परिमाप या एरिया भी आएगा। तो आपको बस इतना ही समझना है कि जैसे कि हम रेडियस खींचते हैं, आपको सर्कल शेप खींचनी आ सकती है। जैसे कि हम त्रिज्या लेते हैं रेडियस टू सेंटीमीटर, जैसे कि मैंने आपको कंपास से बताई थी। तो बच्चों आज की वीडियो में इतना ही, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। सो बच्चों गुड बाय, टेक केयर।